क्लास ट्वेल्थ, व्यावसायिक संगठन। कल जो हम लोग सेकंड चैप्टर पढ़े थे, देसी व्यापार, उसी के अंतर्गत था विक्रय संवर्धन। विक्रय संवर्धन में विज्ञापन भी था। तो आज हम लोग विज्ञापन का अध्ययन करेंगे। विज्ञापन क्या होता है, इसकी परिभाषा, महत्व, विज्ञापन के साधन और विज्ञापन के गुण दोष। आइए सबसे पहले विज्ञापन के बारे में जानें। विज्ञापन है क्या? विज्ञापन का शाब्दिक अर्थ है विशेष ज्ञापन, विशेष जानकारी देना ग्राहकों को, छोटे व्यापारियों को, व्यापारियों को, थोक व्यापारियों को, डीलर को और एजेंट को, इन सबको माने सारे समाज को अपने उत्पादित वस्तुओं के बारे में विशेष जानकारी देना विज्ञापन कहलाता है। तो विज्ञापन का डेफिनेशन है, एक स्कॉलर हैं वालिंग। वालिंग ने कहा है कि विज्ञापन को वस्तु या सेवा की मांग उत्पन्न करने की कला कहा जा सकता है। विज्ञापन एक संभावित ग्राहकों को किसी विशेष उत्पाद या सेवा या विचार की पर्याप्त जानकारी उपलब्ध कराना ताकि ग्राहक व्यवसायी उस वस्तु की ओर आकर्षित होकर क्रय करने के लिए प्रेरित हो सके, इसे ही हम विज्ञापन कहते हैं। विज्ञापन के महत्व, विज्ञापन के ऐसे कुल छह महत्व हैं। इम्पोर्टेंस ऑफ विज्ञापन, कुल छह महत्व विज्ञापन के बताए गए हैं। एक तो है ग्राहकों को नए उत्पादों से परिचय कराना, जो नए उत्पाद हो उसे उसकी जानकारी ग्राहकों तक देना। दूसरा है उत्पादों की मांग में वृद्धि, विज्ञापन से जो नए नए उत्पाद होते हैं और जो पुराने उत्पाद हैं उन सब में वृद्धि हो जाती है, उनका विक्रय बढ़ जाता है। तीसरा है प्रतियोगिता की सामना, आजकल प्रत्येक वस्तु में प्रतियोगिता है, गला काट प्रतियोगिता, एक दूसरे को पीछे छोड़कर आगे बढ़ने की होड़ जो लगी है, यही है प्रतियोगिता। तो विज्ञापन के माध्यम से हम एक दूसरे को पीछे छोड़कर आगे बढ़ सकते हैं। चौथा है विक्रय को सरल बनाना। अगर माल को सही समय पर और सही मूल्य पर बेचना हो और विक्रय को आसान बनाना हो, मतलब आसानी से अपनी वस्तुओं को विक्रय करना हो, तो विज्ञापन अति आवश्यक है। अगला महत्व है संस्था की ख्याति में वृद्धि। वृद्धि विज्ञापन के माध्यम से हम व्यवसायिक प्रतिष्ठान की, औद्योगिक इकाइयों की, निर्माणकर्ताओं की ख्याति में वृद्धि भी कर सकते हैं। ख्याति माने होता है कि जो हम एक अनुमान लगाए हैं, अनुमान से अधिक लाभ कमाना ही ख्याति कहलाता है। ख्याति माने सम्मान, नेम फेम। तो विज्ञापन के माध्यम से संस्था की ख्याति में भी वृद्धि होती है। और छठवां है उत्पादन लागत में कमी, क्योंकि प्रतियोगिता के माध्यम से आजकल बाजार में वस्तुओं का क्रय विक्रय होता है, इसलिए सभी उत्पादक ये चाहते हैं कि कम लागत पर अधिक उत्पादन करें और कम लागत पर हम विक्रय करें, जिससे हमारा विक्रय अधिक से अधिक हो सके, अधिक से अधिक ग्राहकों तक हमारा वस्तु, हमारा माल पहुँचे, तो उससे भी हमारे लागत में कमी आती है। फिर नेक्स्ट हेडिंग है विज्ञापन के साधन, मतलब वो कौन कौन से साधन हैं जिनके माध्यम से हम प्रचार प्रसार कर सकते हैं, लोगों लोगों तक अपनी सूचनाएँ, अपने वस्तुओं की विशेषताएँ पहुँचा सकते हैं, अपने उत्पाद और सेवा का विस्तार कर सकते हैं। ऐसे कौन कौन से साधन हैं? तो डिफरेंसेस मीन्स ऑफ एडवर्टाइजमेंट, उसमें पहला है समाचार पत्र। समाचार पत्र एक अत्यंत लोकप्रिय और महत्वपूर्ण साधन होता है। इसके अंतर्गत विज्ञापनों को नियमित और निरंतर रूप से प्रकाशित किया जा सकता है। ये अनेक भाषाओं में छापे जा सकते हैं। हिंदी भाषा में जैसे दैनिक जागरण है, दैनिक भास्कर है, अंग्रेजी भाषा में Hindustan Times, Times of India, ये सब भारतीय समाचार पत्र हैं। इनके माध्यम से भी हम अपने वस्तुओं के का प्रचार प्रसार आसानी से कर सकते हैं। दूसरा माध्यम होता है पत्रिकाएँ, मैगजीन्स।
मैगजीन्स भी अनेक प्रकार की होती हैं। समय के आधार पर पत्रिकाएँ साहित्यिक, पाक्षिक, मासिक, तिमाही, छमाही और वार्षिक हो सकती हैं। जैसे बच्चों के लिए आती है, चंदन है, चंपक है, डायमंड है, कॉमिक्स वगैरह है। महिलाओं के लिए आती है, सरिता है, गृह लक्ष्मी है, गृह शोभा है। इसी प्रकार से अनेक पत्रिकाएँ प्रकाशित होती हैं। उनके माध्यम से भी हम अपने उत्पाद का प्रचार प्रसार, विज्ञापन कर सकते हैं। तीसरा है पोस्टर्स। पोस्टर का आशय होता है कागज़ या गत्ते के ऐसे टुकड़े जिन पर वस्तु के बारे में आवश्यक जानकारी छाप दी जाती है और साथ ही इसमें वस्तु का एक आकर्षक चित्र भी दर्शा दिया जाता है और यह विभिन्न रंगों से बनाए जाते हैं। ये रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड, चौराहा, सड़कों, गलियों, दुकानों आदि के बाहर लगा दिया जाता है, जिससे यहाँ आने जाने वाले अधिक से अधिक लोग इसको देख सकें। जो चौथा माध्यम है विज्ञापन के साधन का, वह है विज्ञापन बोर्ड, एडवर्टाइजमेंट बोर्ड। विज्ञापन बोर्ड सार्वजनिक स्थानों पर विशेष करके लगाए जाते हैं, जैसे चौराहे, railway station, bus stand, cinema घर के आसपास आदि। इन बोर्डों पर वस्तु की संक्षिप्त जानकारी के साथ साथ वस्तु का आकर्षक चित्र भी दर्शाया जाता है। कई बार आकर्षक स्लोगन वगैरह भी लिख दिए जाते हैं, जिसके माध्यम से ग्राहक, व्यापारी उस वस्तु उस वस्तु से आकर्षित हो सके। नेक्स्ट है विद्युत प्रदर्शन। इसके अंतर्गत विज्ञापन बोर्डों को रंगीन बल्बों से सजाकर वस्तु की जानकारी दी जाती है। ये बोर्ड भीड़ वाले बाजारों की ऊँची दीवारों या ऊँची अट्टालिकाओं पर लगाए जाते हैं। रात्रि के समय आने जाने वाले लोग विद्युत के प्रकाश में चमकते हुए रंगीन अक्षरों द्वारा इनकी ओर आकर्षित हो सकते हैं। नेक्स्ट है आकाशीय विज्ञापन। कुछ विज्ञापन ऐसे होते हैं जो कुछ विशेष नज़ारा प्रस्तुत करके जनता का ध्यान आकर्षित कर सकते हैं। जैसे हवाई जहाज़ का पायलट हवाई जहाज़ के धुएँ से आकाश में कुछ शब्द लिख देता है, ऐसी आकृति बना देता है जिससे कोई जानकारी प्राप्त हो सकती है, जो कुछ देर में अदृश्य भी हो जाएगी। विज्ञापन का यह माध्यम आकर्षक परंतु महँगा एवं अल्पकालिक है। इसी प्रकार गुब्बारों पर विज्ञापन का संदेश लिखकर उन्हें आकाश में उड़ा दिया जाता है। विज्ञापन का यह माध्यम <clears throat> सस्ता, आकर्षक और स्थायी होता है। नेक्स्ट है दीवार प्रदर्शन, वॉल डिस्प्ले। दीवार के माध्यम से भी हम बड़े बड़े अक्षरों में चित्रों सहित संदेश लिख करके प्रचार प्रसार कर सकते हैं। इस साधन का प्रयोग प्रायः फ़सलों की दवाइयाँ, रासायनिक खाद, बिजली के मीटर, <clears throat> motor, cement आदि का विज्ञापन किया जाता है। जैसा कि आप लोग शहरों में देखते भी होंगे। राहगीर जब भी उस रास्ते से जाते हैं, दीवार पर लिखे विज्ञापन को बार बार पढ़कर उनकी याद ताज़ा जाती है। यह विज्ञापन का एक बहुत महत्वपूर्ण प्रभावशाली माध्यम होता है। नेक्स्ट है रेडियो। रेडियो के माध्यम से भी हम अपने उत्पादित वस्तु का विज्ञापन कर सकते हैं। रेडियो पर प्रसारित होने वाले विभिन्न कार्यक्रमों के बीच बीच में वस्तुओं और सेवाओं के विज्ञापन भी सुनाई देते हैं। कई बार तो पूरा कार्यक्रम ही किसी उत्पादक द्वारा प्रायोजित ही किया जाता है। जैसे बिनाका गौतमाला के विद्या माध्यम से बिनाका टूथपेस्ट को प्रसिद्धि मिली। इस प्रकार दैनिक प्रयोग की वस्तुओं का बड़े पैमाने पर विज्ञापन रेडियो के माध्यम संभव होता है। यह चित्रित या लिखित विज्ञापन की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली होता है। यह अनपढ़ लोगों के लिए वरदान होता है। रेडियो के माध्यम से विज्ञापन करना जो पढ़े लिखे नहीं वो भी सुन करके समझ लेते हैं। नेक्स्ट है दूरदर्शन, टेलीविज़न। टेलीविज़न के माध्यम से भी हम विज्ञापन को और प्रभावी बना सकते हैं। दूरदर्शन पर दिखाए जाने वाले सभी कार्यक्रमों की शुरुआत में बीच बीच में और अंत में विभिन्न कंपनियों द्वारा उत्पाद के छोटे छोटे चलचित्र दिखाए जाते हैं। कुछ कंपनियों तो दूरदर्शन कार्यक्रमों को ही प्रायोजित करती हैं। इस माध्यम से वस्तु को देखने, सुनने, उनके उपयोग को समझने का मौका भी आम जनता को मिलता है। इससे कंपनी ख्याति भी बढ़ती है, विज्ञापन का प्रभाव अधिक देर तक रहता है और वस्तु तेज़ी से लोकप्रिय भी होती है।
परंतु यह माध्यम <clears throat> बहुत महँगा पड़ता है और इसका जीवन कम होता है। दूरदर्शन पर अधिक विज्ञापन दिखाए जाने के कारण कई बार दर्शक इससे ऊब भी जाते हैं। लेकिन व्यवसायिक दृष्टिकोण से, औद्योगिक दृष्टिकोण से दूरदर्शन का जो विज्ञापन वगैरह होता है, टेलीविज़न का जो विज्ञापन होता है, वह बहुत प्रभावशाली और लाभकारी होता है। नेक्स्ट और लास्ट है विज्ञापन के साधन में सिनेमा। तो सिनेमा <clears throat> छोटे छोटे चलचित्रों के माध्यम से, फ़िल्मों के माध्यम से विज्ञापन किया जा सकता है या किया जाता है। विज्ञापनकर्ता बहुत मनमोहक और आकर्षक विज्ञापन फ़िल्म तैयार कर कर सिनेमा घरों में प्रदर्शित करता है। ये छोटे छोटे फ़िल्म होते हैं। सिनेमा शो आरंभ होने से पूर्व और मध्यांतर के समय या सिनेमा के अंत में दर्शकों को दिखाया जाता है, जिससे उन्हें उत्पाद के गुणों की जानकारी, किस्मों की जानकारी, मूल्यों की जानकारी और गारंटी वारंटी सभी प्रकार की उत्पादित वस्तुओं की जानकारी उपभोक्ताओं को, ग्राहकों को प्राप्त हो जाती है। अब हम पढ़ेंगे विज्ञापन के लाभ, एडवांटेज ऑफ़ एडवर्टाइजमेंट। विज्ञापन के क्या क्या लाभ होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। विज्ञापन का जो पहला लाभ है वो उत्पादकों को लाभ। विज्ञापन से कुल लगभग चार प्रकार के लाभ होते हैं। या विज्ञापन के लाभ को चार वर्गों में बांटा जा सकता है। पहला है उत्पादकों को लाभ, दूसरा है उपभोक्ताओं को लाभ, तीसरा है मध्यस्थों को लाभ और चौथा है समाज को लाभ। आइए पहले उत्पादकों को कैसे लाभ होगा, बेनिफिट टू प्रोड्यूसर। उत्पादकों को विज्ञापन के माध्यम से अनेक प्रकार के लाभ होते हैं, जैसे नए उत्पाद का परिचय कराना। कोई अगर नई वस्तु निर्माण कर रहा है, बना रहा है, तो उसका भी परिचय आम जनता से कराता है। दूसरा लाभ ये होता है उत्पादक को कि जो पुराने उत्पाद हैं उसकी मांग में वृद्धि भी करा सकता है। बार बार विज्ञापन करके जो उसके पुराने उत्पादित वस्तु हैं जो कम बिक रहे हैं उसकी मांग में वृद्धि करा सकते हैं। बाजार क्षेत्र में वृद्धि हो सकती है, प्रतियोगिता का सामना करने में सहायक होता है।
उत्पादन लागत की कमी में भी सहायक हो सकता है, ख्याति की वृद्धि में सहायक हो सकता है। और जो बिचौलिए होते हैं, एजेंट, मध्यस्थ और कुशल कर्मचारी, उनको भी उत्पादक के माध्यम से लाभ होता है। दूसरा है उपभोक्ताओं को लाभ। उपभोक्ता माने ग्राहक, टू प्रॉफिट टू कंज्यूमर्स। तो कंज्यूमर, कस्टमर जो होते हैं उनको क्या लाभ होता है विज्ञापन से? उनको भी अनेक लाभ होता है, जैसे विभिन्न उत्पादों का ज्ञान होना, अनेक प्रकार की वस्तुएँ जो उत्पादित हो रही हैं उन सब का उन्हें जानकारी मिल जाती है। अच्छी जो किस्म की वस्तुएँ हैं वो कौन हैं, कम मूल्य की कौन सी वस्तुएँ हैं, उनको ऐसे सभी प्रकार की वस्तुओं की जानकारी होता है। और सभी प्रकार की जानकारी होने के कारण ग्राहकों को शोषण का डर नहीं रहता, माल खरीदने में उनको सुगमता होती है, सरलता होती है। और जो मध्यस्थ होते हैं, बिचौलिया, एजेंट, दलाल जो होते हैं, उनसे भी उनको छुटकारा मिल सकता है। समय एवं श्रम की बचत होती है। वस्तुओं के चुनाव में भी उनको सुविधा होती है, कौन सी वस्तु हम लें, वो सस्ती है, अच्छी है। थर्ड है मध्यस्थों को लाभ। मध्यस्थ मीन्स बिचौलिया, एजेंट। अब बिचौलिया कई होते हैं, क्योंकि उत्पादक और उपभोक्ता यही दो छोर होते हैं। इसके बीच जितने जितने लोग आएँगे वो सब बिचौलिया के श्रेणी में आएँगे। जैसे डीलर, थोक व्यापारी, एजेंट, फुटकर व्यापारी आदि। तो मध्यस्थ में कई, इन सबको लाभ होता है। वस्तुओं का विक्रय करने में उनको सरलता हो जाती है, आय में स्थायी रूप से वृद्धि होती है, बाजार का अध्ययन करने में भी इनको आसानी होती है। चौथा है समाज को लाभ। विज्ञापन से समाज को भी लाभ होता है। समाज को अधिक रोजगार मिलता है, उनके जीवन स्तर के सुधार में सहायक होता है, लोगों की जानकारी में वृद्धि होती है। संदेशवाहन के माध्यम से जो मध्यस्थ होते हैं वो भी सक्रिय रहते हैं और एक स्वस्थ प्रतिस्पर्धा के निर्माण में भी सहायक होती है और तथा देश का आर्थिक विकास भी होता है।
अब आइए हम विज्ञापन के दोष। विज्ञापन करने में कुछ कमियाँ भी होती हैं, कुछ दोष भी हैं, कठिनाइयाँ भी हैं। कौन कौन सी हैं कठिनाइयाँ? विज्ञापन के ऐसे चार पाँच दोष हैं। पहला है कीमतों में वृद्धि। विज्ञापन करने से वस्तुओं के मूल्य में वृद्धि जाती है, क्योंकि विज्ञापन पर अधिक व्यय खर्च होता है। उस व्यय को वस्तु के मूल्य में जोड़ दिया जाता है। विज्ञापन पर जो भी खर्च होता है, उसे वस्तु की कीमत में जोड़ दिया जाता है। इसलिए वस्तु जो है ऊँची कीमत पर बिकती है। तो पहला दोष है कीमतों में वृद्धि। दूसरा है क्रेताओं को भ्रमित करना। जो क्रेता है, इतना विज्ञापन होता है, क्रेता भी कभी कभी भ्रमित हो जाता है, कौन सी वस्तु खरीदें, ये खरीदें कि वो खरीदें। और कभी कभी लोग भ्रमित विज्ञापन करके ग्राहक को भी भ्रमित कर देते हैं। तो ग्राहक कभी वस्तु को खरीदता है और बाद में उसको निराशा होती है कि यह वस्तु ठीक नहीं है। फिर तीसरा है राष्ट्रीय साधनों का अपव्यय। विज्ञापन के माध्यम से राष्ट्रीय साधनों का दुरुपयोग भी होता है। चौथा है एकाधिकार को प्रोत्साहन। विज्ञापन के माध्यम से कभी-कभी बाजार में किसी एक ब्रांड की लोकप्रियता ज़्यादा बढ़ जाती है और उस ब्रांड की एकाधिकार की प्रवृत्ति को प्रोत्साहन मिलता है। नेक्स्ट और लास्ट है नैतिक पतन। कभी-कभी विज्ञापनकर्ता अभद्र भाषा और चित्रों का प्रयोग करके विज्ञापन के माध्यम से नैतिक पतन का भी संकेत देते हैं, जो सामाजिक दृष्टि से उचित नहीं है। गलत ढंग से चित्रों को दिखाते हैं और ग्राहकों को भ्रमित करते हैं। आज इतना ही हम लोग पढ़ेंगे। अब ये दूसरा चैप्टर आज समाप्त।